आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें। अब इस वाले जो वीडियो है, इसका जो टॉपिक है, वैदिक जीवन जिए, लिव वैदिक लाइफ। तो वैदिक लाइफ क्या होती है और कैसे हम उसको अपने जीवन में उतारें और वेदों के ज्ञान का, वेदों के जीवन पद्धति को अपनाने का हमको कितना लाभ होता है, ये तो मैंने पिछले कई वीडियो में बताया हुआ है। लेकिन अब जो वैदिक लाइफ है उसके बिंदुओं को समझना ज़रूरी है, इसलिए मैं ये वीडियो बनाया है। तो जो वे-, <clears throat> वेद, वैदिक लाइफ है, वैदिक जीवन है, इसमें इसको अपनाने के लिए कुछ मतलब कोई बहुत असाधारण आपको प्रयत्न नहीं करना है। बहुत सारे लोगों का कंसेप्शन, मिसकॉन्सेप्शन रहता है कि ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स होगा, ऐसा नहीं है। मैं उसमें से बिल्कुल ही जो कि एकदम कोर बिंदु है, एकदम बिल्कुल आवश्यक बिंदु है, उनको ही बारे में यहाँ बता रहा हूँ। और वो कि बहुत ही आसान भी है, इतना मुश्किल भी नहीं है। अभी आप जब पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको बात समझ में आ जाएगी, इसलिए ध्यान से पूरा वीडियो को देखिएगा। इसमें पहला बिंदु है कि डेली यानी प्रतिदिन जो वैदिक सूक्त हैं कुछ, जो कि संहिताज में दिए हुए हैं, संहिताओं में दिए हुए हैं, उनको कुछ ना कुछ पढ़ना है। और दूसरा यह है कि यज्ञों को करना है। यज्ञ मतलब छोटा सा हवन करना है। दैनिक हवन करने की ज़रूरत नहीं है, कम से कम उसको पूर्णमासी को और अमावस्या को भी कर लिया जाए तो भी ठीक है, लेकिन कोई अगर दैनिक कर सकता है तो बहुत ही अच्छी बात है। तो एक जो साधारण यज्ञ है उसके बारे में बताऊंगा मैं। तीसरा है चैरिटी यानी दान का महत्व। दान जो है ये बहुत आवश्यक है, इसके बारे में दान सूक्त भी है वेदों में, उसके लिए तो अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। फिर उसके बाद दान के बाद है सच बोलना, और सच के बाद है सदाचार। तो ये पांच जो है बिंदु हुए वैदिक जीवन के। पहला वैदिक सूक्तों को डेली पढ़ना, दूसरा यज्ञ करना, तीसरा दान करना, चौथा सत्य बोलना और पांचवा है सदाचार करना। बस यही वैदिक जीवन है। अब इसको थोड़ा सा मैं विस्तार में और बताना चाह रहा हूँ कि सबसे पहला काम क्या करना है। वैदिक जीवन के लिए ज़रूरी है कि वेदों का आपके घर में होना ज़रूरी है। वेद, आप चारों वेद जो हैं, चारों वेद संहिता, आप वेदों के जितने भी वीडियोज़ हैं पहले उन सबों को देख लीजिएगा, उसमें समझ में समझ में आ जाएगा। जैसे कि वेदों का परिचय देख लीजिएगा और ये आपको समझ में आएगा कि इसमें मैंने वेदों के क्या क्या अंग वगैरह होते हैं सब बताया है इसमें।
तो उसमें से केवल आपको चारों वेदों की संहिता अपने घर में रखनी है। वो चारों वेदों की संहिताएँ आप लोग जो है बाज़ार से ले लें और वो ऑनलाइन भी मिल जाती हैं कई स्थानों से, तो वो भी मंगवा लीजिए उसे, वो ज़रूरी है। चारों वेदों संहिता होनी चाहिए, ये नहीं कि एक ही वेद की संहिता हो, यानी ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, चारों वेदों की संहिताएं घर में होनी चाहिए। और उसको साफ़ सुथरी जगह में रख लें, घर में अपने ऐसी जगह में जहाँ पे गंदगी ना हो, साफ़ सुथरी जगह हो, हाथ ज़्यादा लोग वहाँ पे मतलब टच नहीं करें उसे, क्योंकि वो ऑर्डिनरी किताबें नहीं हैं जो जिनको जब पढ़ना उसी समय आप पढ़ें उसे बस, फिर उसको वापस उसी स्थान पर रख दें। क्योंकि ये इनका क्या महत्व है, ये मैंने शास्त्रों वाला जब वीडियो बनाया था शास्त्र ज्ञान की उत्पत्ति के बारे में, तो उसमें मैंने बताया हुआ है ये कि दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति वाला जो वीडियो है उसमें बताया हुआ है कि ये जो वेद जो है वो मतलब दिव्य ज्ञान है इनका, इनको वॉइस ऑफ गॉड समझना चाहिए, भगवान की वाणी, उस दृष्टि से ही इनको दिमाग में रखना चाहिए, तभी जो है आप इनका अगर आदर नहीं होगा तो ज्ञान प्राप्ति में बाधा आती है। इसीलिए वेद ज्ञान प्राप्ति के कर्तव्य का भी वीडियो मैंने बनाया था, और ये और दिव्य ज्ञान का सम्मान भाग एक, दिव्य ज्ञान का सम्मान भाग दो, ये वीडियो बनाए, सब देख लीजिएगा। तो अब इनका डेली वेद सूक्त पढ़ने हैं। वेद सूक्त पढ़ने में क्या करना होता है, कौन से वेद सूक्त पढ़ने हैं ये मैं आपको बताऊंगा आगे, लेकिन एक या दो तीन जितने भी पढ़ने हो, अधिक से अधिक शुरुआत में पंद्रह मिनट तक पढ़िए बस, क्योंकि उसमें ऊर्जा बहुत होती है और इसलिए उसको ज़्यादा अभी नहीं पढ़ना चाहिए। अब देखिए सब संस्कृत में होते हैं और उनको जो है पढ़ने के लिए क्या होता है कि उनको पढ़ने के लिए पहले जो उसमें लिखा होता है ऋषि का नाम, देवता का नाम, छंद का नाम, वो पढ़ना चाहिए। उसके बाद जो उनको संस्कृत में एक एक शब्द को धीमे धीमे पढ़ना चाहिए। कोई आवश्यक नहीं संस्कृत का ज्ञान हो, लेकिन अल्फ़ाबेट्स अगर मालूम है कि वर्णमाला मालूम है तो आप एक एक टुकड़ा में उसको पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। और उसके संस्कृत का जैसे जो है वो जो पूरा सूक्त पढ़ा उसको, उसके बाद हिंदी में जो उसका या इंग्लिश में जो उसका मीनिंग लिखा होगा उसको पढ़ा। मीनिंग ज़रूरी है, बिना मीनिंग के इन सूक्तों को नहीं पढ़ना है। ये मैं बिगनिंग की बात बोल रहा हूँ, आगे चल के जब दिमाग में बैठ जाएंगी, मीनिंग बैठ जाएगा, तब हो सकता है कि मीनिंग छोड़ दिया जाए, सीधे सीधे उनको पढ़ लिया जाए। अब जब क्या होगा, शुरुआत में प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण अच्छा नहीं होगा, ये मन में पढ़ लीजिए, कोई आवश्यक नहीं आप उच्चारण करके पढ़ें, जोर से मन में पढ़ लीजिए। लेकिन जब शुरुआत में उसका प्रोनाउंसिएशन बहुत अच्छा नहीं होता है, लेकिन क्या होता है कि जब उसको करने लगते हैं और डेली करते हैं उसको, बिना नागा करते हैं, तो भगवान की जो है कृपा मिलती है। जो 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 वेदों के देवता है, जिस देवता के आप वो जो वो सूक्त होगा वो आपको मदद करते हैं और वो धीमे धीमे आपके अंदर वो स्किल डेवलप कर देते हैं कि आप उसको समझने भी लगेंगे, अच्छा बोलने भी लगेंगे। तो इसीलिए शुरुआत में मन में बोलिएगा, उच्चारण तेज़ करने की कोई आवश्यकता नहीं है। और इस तरह से इसमें मतलब आप किसी वो इंटरनेट की या प्रोनाउंसिएशन की इस तरह से ट्रेनिंग या मदद लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वेद जो है वो अपने आप में ही खुद ही गुरु हैं, वो आपको अंदर से टीच करते चले जाएंगे आपको। ये बात अभी शुरुआत में सुनने में बड़ी विचित्र लग रही होगी या ऐसा लग रहा होगा एक ऐसी असंभव बात है, लेकिन ऐसा है नहीं। वेद स्वतः आपको ज्ञान अंदर से देते हैं जो लोग इसको करते हैं। जो लोग पढ़ते हैं, वो मैंने किसी वीडियो में बताया भी है कि केवल आप पढ़ेंगे उसको ऊपर से और कुछ करेंगे नहीं, उसको वैदिक लाइफ में नहीं बिताएंगे, आप वेदों को समझना चाहेंगे तो कुछ समझ में आने वाला नहीं है, वो फिर सो मतलब सतही ज्ञान हो जाएगा और कुछ नहीं होने वाला उससे। तो जो वेद जो है वेदों को लेना है, उनको संस्कृत में पढ़ना है, उनके मीनिंग चाहे इंग्लिश में पढ़ लो चाहे हिंदी में पढ़ लो, और इस तरह से उनको जैसे मैंने प्रोनाउंसिएशन बताया उसको पढ़ना है तो धीमे धीमे एक एक वर्ड को लेकर पढ़ते चले जाना है और इस तरह से करना है। हो सकता है पहले दिन सूक्त में लगे दस मिनट पाँच मिनट जो भी समय लगेगा वो धीमे धीमे कम होता चला जाएगा। लेकिन यह कि किसी चीज़ की मदद नहीं लेनी, खुद पढ़ना है। ये इसलिए मैं कह रहा हूँ कि उसको पढ़ने के बाद में ही समझ में आएगा कि कैसे अंदर से देवी देवताओं की मदद मिलती है और उसके प्रोनाउंसिएशन बेटर होने लग जाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा एक्सपीरियंस होगा जो लोग वेद पढ़ेंगे। तो जब ये मैं केवल वेद संहितास की बात बोल रहा हूँ, अभी आगे के जो उसके पार्ट्स हैं उनको मैं ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद उनकी बात नहीं कह रहा हूँ, वो सब आगे की चीज़ें हैं। वैदिक लाइफ के लिए जो है बिताने के लिए संहिताओं के सूक्त काफ़ी हैं। अब दूसरा पार्ट आता है इसका वैदिक लाइफ का यज्ञ। तो यूँ तो है कि पंच महायज्ञ के बारे में मुझे बताना पड़ेगा उसे, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, जो कि पंच महायज्ञ को करने से क्या होता है, इस जीवन के और पूर्व जन्मों के अनेकों अनेक पाप जो हैं वो नष्ट होने लग जाते हैं और चेतना जो है वो शुद्ध होने लग जाती है। तो उससे भी वेदों को समझने में और मदद मिलती है और आगे का रास्ता भी साफ होता है। वेदों पंच महायज्ञ में सबसे पहला जो यज्ञ है वो ब्रह्म यज्ञ है। ब्रह्म का मतलब ये है कि डेली जो है आपको वैदिक सूक्त को विद मीनिंग पढ़ना है, वो मैंने बता दिया आपको। दूसरा बताया है कि देव यज्ञ करना है। देव यज्ञ मतलब जो नॉर्मल यज्ञ है घर पे करना है आपने, तो सूक्ष्म रूप मतलब साधारण रूप से मैं यज्ञ बता रहा हूँ जो कि बहुत ही साधारण और सिंपल है कि एक हवन कुंड ले लें वो तांबे का और पिरामिड शेप का होना चाहिए, और उसमें छोटा सा लेके और उसमें जो है थोड़ी सी थोड़ी बहुत लकड़ियाँ रख के और घी रख रख के कपूर जला के इस तरह से अग्नि प्रज्वलित करें।
और ओम अग्नय नमः उनको प्रणाम करें अग्नि जी को। और उसके बाद गायत्री मंत्र जो होता है उसकी ग्यारह बार आहुति डाल दें। गायत्री मंत्र बोल के अंत में स्वाहा करके आहुति मतलब कि सेम वाले चावल है, चावल में थोड़ा घी मिला लें और या कुछ नहीं है तो केवल चावल ही लेके डाल दें। और कुछ अगर हवन सामग्री मिल रही है तो हवन सामग्री में चावल मिला के वो भी डाल सकते हैं, घी मिला के। ये बिल्कुल संक्षिप्त हवन बता रहा हूँ। ग्यारह बार इतना तो कर लीजिए। अगर ये नित्य हो जाए तो बहुत अच्छा है, नहीं तो वीक में या जब भी समय मिले तब कर लो, या नहीं है तो पूर्णमासी अमावस्या पे तो करना ही चाहिए। ये मैंने किसी वीडियो में बताया कि इस यज्ञ को विशेष रूप से बड़ा महत्व है कि पूर्णमासी अमावस्या पे करने का विशेष महत्व होता है, तो ये इसको करना चाहिए। जब एक महीना करीब हो जाए या चार छः बार यज्ञ हो जाए, सूक्त डेली पढ़े जा रहे हों, तो नित्य मान लीजिए एक सूक्त पढ़ा जा रहा हो या दो सूक्त पढ़े जा रहे हों, तो वो एक महीने तक अगर ये कंटिन्यूस रहे अगर, तो फिर उसके बाद जो है उन सूक्तों का भी हवन किया जा सकता है। सूक्तों के हवन में होता है कि जब वो प्रत्येक सूक्त का जो होता है एक एक लाइन, उसके अंत में स्वाहा लगा लगा के आहुति डाली जा सकती है। इसमें जो है लेकिन जब भी सूक्त का पाठ करें तो उसमें सबसे पहले जो है अग्नि सूक्त का करें, तो उसके जो होता है अग्नि सूक्त वो आप देख लीजिएगा ऋग्वेद का जो है, जो ऋग्वेद है उनका जो पहला वाला सूक्त है वो अग्नि सूक्त को उसको उसको ज़रूर से पाठ करिए, स्टार्ट वहाँ से करिएगा। तो पंचयाग में महायज्ञ में तीसरी चीज़ आती है पितृयज्ञ। इसमें तर्पण वगैरह होता है या इसके लिए बलिवैश्व यज्ञ, बलिवैश्व प्रोसेस होता है, वो भी किया जाता है। तो बलिवैश्व प्रोसेस के लिए मैं अलग से आपको वीडियो बनाऊंगा। फिर भूत यज्ञ होता है, उसके लिए भी बलिवैश्व का ही प्रोसेस समझ लीजिए, वो अच्छा माना जाता है। तो वो जब बनेगा वो वीडियो उसको देख लीजिएगा, तो वो भी बलिवैश्व किया जाता है। बलिवैश्व जो होता है वो डेली किया जाता है। उसमें अच्छी बात यह है कि वो एक छोटी सी रोटी बना के उसके छः टुकड़े करे जाते हैं और उनका जो है यज्ञ किया जाता है। तो वो क्या होता है प्रोसेस मैं पूरा बताऊंगा आगे बलिवैश्व वाले वीडियो में। वो नित्य में अपना खाने से पहले जो है अपना एक रोटी निकाल के उसको कर लिया जाता है। तो बलिवैश्व डेली होगा। देवयज्ञ जो है कभी कभी कर लो, लेकिन महीने में दो बार पूर्णमासी में करने की कोशिश करनी चाहिए, नहीं तो जब भी मौका मिले कर लो। ये हो गए यज्ञ की बारे में। एक जो पांचवा यज्ञ जो है पंच जो ये महायज्ञ में आता है, पांचवा यज्ञ आता है, वो नृ नृ यज्ञ होता है, यानी इसको मनुष्य यज्ञ भी कहते हैं। वो होता है जो आपके अतिथि घर आए उनको आप स्वागत सत्कार ठीक से करें उनको। तो इससे इससे क्या होता है कि मतलब ये भी एक यज्ञ माना जाता है कि अतिथियों का सत्कार करना भी एक यज्ञ होता है, लेकिन उनको भावना से सत्कार करें, यानी कि कौन अतिथि कौन आ गया वो वाली बात न लगते हुए उसको एक एक सम्मान के साथ में उसका जो भी है उसका सत्कार करना चाहिए। इसके अलावा कुछ जो सूक्त तो मैंने और बता और जो आपको बताए थे कि ये जो आएगा चैरिटी वाली बात आएगी, यानी कि दान, इसके बिना तो आप समझ लीजिए कि वेद कोई रिजल्ट ही नहीं देंगे, कोई परिणाम नहीं देंगे। इतनी बड़ी चीज़ है ये। वेदों में इतना भारी महत्व है इसका। यानी आप डेली सूक्त पढ़ें, डेली यज्ञ करें, लेकिन आप दान ना करें, आप कोई सारे जितने फलों को सब निष्फल हो जाएंगे। तो दान क्या करना है, थोड़ा सा जो भी दान हो करो, हफ्ते में दो दिन में, हफ्ते में या महीने में दो बार कर लो, या पूर्णमासी पे कर लो, या अमावस्या पे कर लो, या किसी दिन भी कर लो महीने में, मतलब महीने में एक बार दान कर लो। और अगर हो सके जो भी दान हो, अगर किसी आप पात्र को अपने घर में आसपास ढूंढते हुए जो मिले वहाँ पे कि करो कि जिससे कि ये जो भी आसपास कोई व्यक्ति इस प्रकार मिल जाए जो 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 क्या कहते हैं कि नीडी हो, जिसको ज़रूरत हो, उसको कुछ ना कुछ अवश्य दान करें। ख़ासतौर पे अन्न दान ज़रूर करें। और जैसे कि किसी का फैमिली का जो भी कुछ गुजारा हो सक हो, हो सके कुछ भी, उतना उसको अन्न जो भी खाने पीने की चीज़ें हैं वो उसको दे देनी चाहिए। ये इसका कोई मतलब रूल निर्धारित नहीं है, वो वो उसके ऊपर निर्भर करेगा कि आपकी क्षमता क्या है दान देने की और जो दान देने जिसको दान दिया जा रहा है उसकी ज़रूरत क्या है। इसके अलावा जो है फिर अगला पॉइंट जो मैंने बताया था चौथा, वो ट्रुथ, सच्चाई। सच बोलना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सच जो है यही जो होती है, जो देवता होते हैं उनकी ताकत होती है। इस देवता लोग जो होते हैं, जो झूठ बोलने वाले होते हैं, जो उनको दंड देने के लिए ही बने हैं, समझ लीजिए। तो इसलिए अगर झूठ बोलना हो और उसके बाद वेद के सूक्त भी पढ़ना, वेद ये भी करना हो, तो फिर देवता मदद नहीं करते। उल्टा क्या होता है, Sadhana में और विघ्न आ जाएंगे। तो इसलिए जो झूठ बोलने वाले लोग होते हैं उनको वेदों से रिजल्ट्स भी नहीं मिलते। ये इम्पोर्टेंट बात है। और अंतिम बात है सदाचार। ये ट्रुथ का ही समझ लीजिए साथी है सदाचार। सदाचार के बारे में तो, लॉ ऑफ Karma के बारे में तो काफ़ी मुझे वीडियो बनाने पड़ जाएंगे, लेकिन तब भी एक सदाचार का क्या महत्व होता है, नैतिकता का क्या महत्व होता है, वो अपने कोई भी सामान्य जो भी एक जानकारी मन में हो उसी तरह से रहना चाहिए और अपने आप लोगों की मदद करना, सदाचारी होना, ये सब आवश्यक है। इसके बिना फल नहीं मिलता वेदों का। अब रही बात खाने पीने की, खाने पीने के बारे में भी एक पूरा मुझे एक वीडियो बनाना पड़ेगा जो फूड के बारे में, लेकिन यह कि इसमें मेन चीज़ ये है कि जहाँ तक हो आप वेजिटेरियन रहिए, शाकाहारी, मीट, अंडा और शराब इत्यादि नहीं हो। इसके लिए मैंने जो मेरी अपनी दूसरी बुक्स हैं जो कि मेरी अमेज़न पे हैं, Secrets of a Yogi Beyond Awakening of Kundalini और Secrets of a Yogi Beyond Diseases, इसमें मैंने फूड के बारे में काफ़ी कुछ बताया है। इसमें चैनल में भी मैं फूड के या खाने के बारे में कुछ मतलब वीडियो बताऊंगा, वो उसको ज़रूर देखना होगा कि क्या है, लेकिन मोटा मोटा तौर पे शाकाहारी होना चाहिए। और जब ये एक साल तक मान लीजिए कि कोई जीवन इस तरीके से जो वैदिक जीवन अपना बिताए, तो समझ लीजिए कि तब उसके जीवन में उसको काफ़ी कुछ परिवर्तन बीच में ही महसूस हो जाएगा अपने क्या क्या होता है। और फिर उसके बाद में आगे के स्टेजेस आती हैं कि आप अगर मन है किसी का तो आगे जो है वो ब्राह्मण, अरण्य का फिर उपनिषद पे जाए। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट तो तब बाद में होती हैं। जब तक वैदिक जीवन नहीं है तब तक आगे जाने को मतलब कोई फ़ायदा भी नहीं है उस चीज़ का। वो केवल किताबी ज्ञान नहीं, नहीं शास्त्र किताबी ज्ञान नहीं है, ये ये अनुभव की चीज़ें हैं। तो ये एक साल वैदिक जीवन बिताने के बाद में ही आगे स्टडी का मार्ग खुलता है वेदों का। ये इम्पोर्टेंट बात है। अब जो यज्ञ हैं ये भी ध्यान रखिएगा, वेदों की सोल है, इनको मिस कभी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे यज्ञ मैंने बताए, मैं, मैं कई कई वीडियो में उनके नाम तो बताए मैंने, लेकिन जो मुख्य चीज़ें थी जो कि हम वैदिक जीवन में बिताने के लिए सामान्य रूप से वो मैंने इस बारे में वीडियो में बता दी हैं। एक यज्ञ जो मान लीजिए कि जो यज्ञों का बेस कहना चाहिए, जो कि आधार, वो होता है अग्निहोत्र। वो मैं आपको एक अलग वीडियो में बताऊंगा। जो लोग उसको कर लें तो वो और उनका कहना चाहिए ज़्यादा तीव्र गति से उनकी उन्नति होगी वेदों के समझने में, और जीवन में बहुत बढ़िया परिवर्तन आता है। और साथ में जो भी वैदिक जीवन को प्राप्ति के जो क्या लक्ष्य हैं ज्ञान प्राप्ति के, तो उसके लिए मैंने एक जो वीडियो बनाया है वेद ज्ञान प्राप्ति के कर्तव्य, जो कि तैत्तिरीय उपनिषद में दिया हुआ है, ये वीडियो मैंने बनाया हुआ है, इसको ज़रूर सुन लीजिएगा। उसमें सारे जो आचार होते हैं जब वेद शिक्षा समाप्त हो जाती है किसी शिष्य की, तो उसको जो उपदेश देते हैं वो उसमें दिए हुए हैं। तो उससे पता चल जाएगा कि वेदों की शिक्षा देने का पर्पस क्या है, और तो उससे गंभीरता भी आएगी वैदिक जीवन बिताने में, और एक वेदों के प्रति जो है मतलब एक नया दृष्टिकोण भी विकसित होगा। तो आशा करता हूँ कि आपको ये सब जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।